कोरोना काल में हमने अपनी पिछली पोस्टों में गर्मियों के उन सभी फलों का जिक्र किया था जो हमारे यहाँ बागों की शान थे। बागों का शहर है हमारा फर्रुखाबाद। आम,तरबूज, फालसा, अमरुद, जामुन आदि से शहर की पहचान है। वह बाग ही क्या जिसमें आम के अलावा फालसा, जामुन का पेड़ न हो। हम फालसा का जिक्र कर चुके हैं। अब अगर फालसा के साथ जामुन का जिक्र न किया जाए तो ये इस फल के साथ ज्यादती होगी। जामुन एक बरसाती फल है, इसलिए हमने बरसात के पहले जामुन पर पोस्ट डालने का निर्णय लिया। इसे हम एक अत्यंत महत्वपूर्ण आयुर्वेदिक फल मानते हैं। यह भारतवर्ष में प्रायः सर्वत्र पाया जाता है। इसका हरा भरा वृक्ष अपने खूबसूरत चिकने पत्तों के कारण विख्यात है। आयुर्वेद शास्त्रों में जामुन को परम उपयोगी फल बताया गया है। इसकी छाल, पत्ते, फल, जड़ तथा गुठलियाँ आदि सभी आयुर्वेदिक दवाओं में खूब प्रयोग किए जाते हैं। यह तासीर में ठंडा तथा कफ संबंधी रोग का शमन करता है। साथ ही शरीर को शीतलता प्रदान करता है। मधुमेह के रोगियों के लिए यह फल रामबाण का कार्य करता है। इसकी गुठली चिकित्सा की दृष्टि से अत्यंत उपयोगी मानी जाती है क्योंकि इसकी गुठली में जगवोलिन नामक ग्लूकोसाइड पाया जाता है जो स्टार्च को शर्करा में परिवर्तित होने से रोकता है। यही कारण है कि शर्करा के नियंत्रण में आसानी होती है। बड़े साइज के जामुन ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। मुझे याद है अलीगढ़, हाथरस में कभी जामुन का आकार डेढ़ से दो इंच लंबा हुआ करता था। जामुन को कई स्वास्थ्य और औषधीय लाभों के कारण सुपर फ्रूट के रूप में भी जाना जाता है। यह फल पेट दर्द और मूत्र रोग में राहत देने के लिए उपयोगी माना जाता है। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान लखनऊ के निदेशक के अनुसार बायोएक्टिव यौगिक कैंसर, हृदय रोग, मधुमेह, अस्थमा और गठिया में प्रभावी हैं। जामुन के फल एंटीऑक्सीडेंट के धनी हैं। मधुमेह और कैंसर रोधी गुणों के कारण इसके महत्व को विकसित देशों ने भी स्वीकार किया है। अगले अंक में हम अपनी सीरीज को आगे बढ़ाएंगे। अगर आपको सीरीज पसंद आ रही है तो मेरे इस यूट्यूब चैनल पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें व बेल पुश अवश्य करें।